फ्रेंड्स, आप सभी को धनतेरस की और Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं।
Hello lovely frnds, welcome back to my channel Sia's world. Friends, आज मैं लेकर आई हूँ मेगा Diwali shopping haul. तो जैसे आप सभी को पता ही होगा कि हर एक ऑनलाइन साइट पे Diwali सेल लगी हुई थी। तो फ्रेंड्स, मैंने Nykaa से, Purplle से और इवन की Shahnaz Husain की साइट से भी प्रोडक्ट्स बाय किए हैं। Because Shahnaz Husain की साइट पे फ्रेंड्स फ्लैट 50% ऑफ लगी हुई थी और Nykaa और Purplle वाले तो ऑफ देते ही रहते हैं। तो फ्रेंड्स, इन सभी की अनबॉक्सिंग मैं आपके सामने करने वाली हूँ। मेरा फ्रेंड्स अभी भी एक पार्सल पेंडिंग है, लेकिन वो थोड़ी देर में आएगा, तो मैंने सोचा क्यों ना इन पार्सल्स की मैं अनबॉक्सिंग आपके साथ शेयर कर दूं। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सो, ये है फ्रेंड्स वो सारे पार्सल्स, आप देख सकते हैं। सबसे ऊपर वाला जो है वो Nykaa का है, बीच वाले दो Purplle के हैं एंड लास्ट वाला शहनाज का है। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी Nykaa की शॉपिंग। तो Nykaa से मैंने ओनली थ्री प्रोडक्ट्स ही बाय किए हैं, जो कि पहला है लॉरियल पेरिस का ये new base magic transforming smoothing primer. इसकी M R P nine hundred seventy rupees है एंड ये मुझे सेवन हंड्रेड सेवेंटी रुपीज़ का मिला है। ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ लगी हुई थी इस पर एंड इसकी जो क्वांटिटी है वो फिफ्टीन एम एल है। मैंने सुना है कि काफ़ी अच्छा प्राइमर है, सो मैंने इसे बाय किया है ताकि मैं इसे यूज़ करके इसका जो एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ शेयर कर सकूं। तो फ्रेंड्स इसका रिव्यू आप जल्द मेरे चैनल पर देख सकेंगे। सेकंड फ्रेंड्स मैंने बाय किया है ये लॉरियल पेरिस की hydra fresh genius multi active essence cream. इसका रिव्यू भी मैं जल्द आपके साथ शेयर करूंगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स मैंने बाय की है यहाँ से लॉरियल पेरिस की ही ये टिंट कैरेस कुरा ब्लॉसम। ये एक लिप शेड है। तो ये जो लिप शेड है काफ़ी फेमस भी है एंड इसकी जो एमआरपी है वो नाइन हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ है। तो इसका रिव्यू भी मैं फ्रेंड्स जल्द आपके साथ शेयर करूंगी। तो ये तीनों प्रोडक्ट्स जो हैं लॉरियल के, ये मैंने Nykaa से बाय किए हैं। नेक्स्ट फ्रेंड्स मैंने Shahnaz Husain से ये किट मंगवाई है, जो कि है इस तरह की पैकेजिंग में आई है मुझे अंदर से। इसकी जो आउटर पैकेजिंग थी काफ़ी अच्छे तरीके से की हुई थी। पहले बाहर से एक कवर था, उसके अंदर एक बॉक्स था। तो उसके अंदर फ्रेंड्स इस तरह से इन्होंने काफ़ी अच्छे तरीके से पैकेजिंग की हुई है, काफ़ी सेफ पैकेजिंग है। तो ये है फ्रेंड्स डायमंड की किट। पहले मैंने आपके साथ इसकी गोल्ड फेशियल किट का रिव्यू शेयर किया हुआ है, तो इसलिए मैंने इस बार सोचा कि इसकी मैं डायमंड किट भी मंगवा कर देखूंगी कैसी है। तो आप देख सकते हैं ये है इसकी डायमंड किट। एंड फ्रेंड्स ये फ्लैट 50% ऑफ पे लगी हुई थी। इसकी जो एमआरपी है वो one thousand three hundred ninety rupees है, लेकिन मुझे ये सिक्स हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ की मिली है। मीन्स कि मुझे ये फ्लैट 50% ऑफ पे मिली है। तो फ्रेंड्स अगर आप भी इसे बाय करना चाहते हैं तो अभी भी Shahnaz Husain की ऑफिशियल साइट पर फ्लैट 50 परसेंट ऑफ लगी हुई है। मैं आपको उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप जो वहां से क्लिक करके इसे बाय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसका रिव्यू मैं जल्द आपके साथ शेयर करूंगी, देखेंगे कि इसका रिजल्ट कैसा है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैंने Purplle से प्रोडक्ट्स मंगवाए हैं। तो सबसे पहला है ये Jeju aloe fresh soothing gel. तो फ्रेंड्स, ये जो प्रोडक्ट है ये आपको Nykaa से भी मिल जाएगा और Purplle से भी मिल जाएगा, अदर ऑनलाइन साइट से भी मिल जाएगा, लेकिन Purplle से ये मुझे 20% ऑफ पे मिला है। तो फ्रेंड्स, इसलिए मैंने इसे बाय किया है। इससे पहले मैंने इसकी आपके साथ लोटस जेल का रिव्यू शेयर किया हुआ है, लेकिन अब वो आनी बंद हो गई है। तो फ्रेंड्स, मैंने सोचा कि इस बार मैं इस जेल को भी ट्राई करूँ, देखूँ इसका जो रिज़ल्ट है वो कैसा है। तो इसका रिज़ल्ट भी फ्रेंड्स मैं जल्द आपके साथ शेयर करूँगी। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैंने मंगवाई है गुड वाइब्स का ये rose hip radiant glow face serum. तो ये भी काफ़ी फेमस प्रोडक्ट है। तो मुझे यही था कि इस बार मैं जो जो फेमस प्रोडक्ट है वही मंगवाकर उसका जो रिव्यू हो आपके साथ शेयर करूं, अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करूं। तो अब मैं इस सीरम को भी ट्राई करूंगी, देखूंगी इसका रिजल्ट भी कैसा है। तो नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैंने मंगवाया है ये कलर बार का नेल पेंट, जो कि काफ़ी प्यारा शेड है। सीरीज इसका नेम है फ्रेंड्स Gracious एंड ये एक Purplle शेड है। तो ये इसकी जो स्वाच होगा, इसका जो शेड होगा, मैं आपके साथ जो भी मैंने अभी न्यू नेल पेंट्स बाय किए हैं उन सब की एक वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूंगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स फेसिस कैनेडा का ये प्राइम परफेक्ट फाउंडेशन। ये भी फ्रेंड्स मैंने ट्राई करना था, तो इसे भी मैंने इसलिए मंगवाया है। फ्रेंड्स, मैंने जो शेड मंगवाया है वो है नेचुरल टू एंड इसकी जो एमआरपी है वो है seven hundred forty nine rupees. And next है फ्रेंड्स ये फेसिस कैनेडा का ही पाउडर ब्रश। तो काफ़ी अच्छा ब्रश है ये, तो इसे भी मैं यूज़ करके इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स शुगर का ये काजल, जो कि काफ़ी काजल मैंने ट्राई किए हैं। मैंने फेसिस का, कलर बार का और मेबलिन का भी काजल ट्राई किया हुआ है, लेकिन शुगर का काजल था पेंडिंग था, तो इस बार सोचा कि चलो काजल इसका शुगर का ही मंगवा लेती हूँ, तो मैंने इसे भी बाय किया है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, मैंने शुगर के थ्री प्रोडक्ट्स और मंगवाए हैं। तो ये है शुगर का ही Contour De Force mini bronzer wood woody wonder. तो इसे भी मैं ट्राई करना चाहती थी, इसलिए मैंने इसे मंगवाया है। नेक्स्ट फ्रेंड शुगर का एक और प्रोडक्ट है जो कि है इसका ब्लशर, इसका शेड है zero five coral climax. And next है फ्रेंड्स नेक्स्ट इसी का एक और ब्लशर है जो कि है ज़ीरो वन पीच पीक। तो इसके साथ ही इसके दो प्रोडक्ट्स और हैं, इसमें एक ब्लशर है और फ्रेंड्स इसके साथ ही एक हाइलाइटर भी है। तो ये फ्रेंड्स मैंने मंगवाया है ज़ीरो फोर सैलमन सुपरस्टार। तो इस तरह से मैंने तीन ब्लशर मंगवाए हैं और एक ये हाइलाइटर है जो कि है चैम्पियन चैम्पियन ज़ीरो वन और साथ ही फ्रेंड्स मैंने इसका कंटूर मंगवाया है। तो इस तरह से मैंने शुगर के काफ़ी प्रोडक्ट्स बाय किए हैं। तो इसके अलावा फ्रेंड्स मुझे इन्होंने शहनाज वालों ने ये जो प्रोडक्ट मैंने मंगवाया है उसके साथ ही अंडर आई क्रीम का सैशे जो है मुझे फ्री में भेजा है। तो इसकी रिव्यू वीडियो आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं, मैंने इसे यूज़ किया है एंड ये काफ़ी अच्छी अंडर आई क्रीम है। तो इसका जो लिंक होगा वीडियो का मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो ये है फ्रेंड्स Shahnaz Husain की आलमंड अंडर आई क्रीम जो कि काफ़ी अच्छी है, मैंने इसे यूज़ करके देखा है। एंड ये साथ ही फ्रेंड्स इन्होंने अपनी एक छोटी सी बुकलेट भेजी है जिसके अंदर आपको सारे प्रोडक्ट्स की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, इनके पास कौन कौन से प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। तो अगर आपको Shahnaz Husain का कोई भी प्रोडक्ट बाय करना हो तो फ्रेंड्स मैं यही कहूँगी कि आप इनकी ऑफिशियल साइट से ही बाय करें, बिकॉज आजकल मार्केट में हर एक ब्रांड का जो फेक प्रोडक्ट है वो अवेलेबल है। आप कोई भी ब्रांड ले लीजिए। तो फ्रेंड्स मैं तो ऑफिशियल साइट से बाय करना ही बेटर समझती हूँ, बिकॉज उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो जेन्युइन होते हैं और कोई नहीं फ्रेंड्स चाहेगा कि हमारी जो मनी है वो वेस्ट हो। एंड फ्रेंड्स एक बात और मैं आपको कहना चाहूँगी कि समटाइम्स क्या होता है कि कुछ प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो काफ़ी ऑफ पे लगे होते हैं। तो जब भी आप कोई ऑफ़र ले रहे हैं या कोई प्रोडक्ट ऑफ पे बाय कर रहे हैं तो सबसे पहले आप चेक कीजिए कि उसकी जो एक्सपायरी डेट मेंशन की गई है वो क्या है, बिकॉज ऐसे होता है कि जो सेल पे प्रोडक्ट्स होते हैं वो एक्सपायरी डेट जो उनकी होती है वो काफ़ी जल्दी की होती है। तो इसलिए कोई भी प्रोडक्ट बाय करने से पहले एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें, बिकॉज ये चीज़ मेरे साथ काफ़ी टाइम हो चुकी है। सो मैं अपना एक्सपीरियंस के साथ आपको ये चीज़ बताना चाहती थी कि ऑफ पे तो हमें काफ़ी अच्छे लगते हैं प्रोडक्ट्स बाय करने, लेकिन उसकी एक्सपायरी अगर टू थ्री मंथ्स की हो तो फ्रेंड्स वो मनी वेस्ट ही है, तो उसका भी बाय करने का हमें कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस बात को ज़रूर ध्यान में रखिए। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी Diwali shopping haul की वीडियो। ये सारे प्रोडक्ट्स मैं जल्द ही यूज़ करके देखूंगी और इसके जो एक्सपीरियंस है, इसके जो रिव्यूज़ हैं आपके साथ वन बाय वन शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा and also press the bell icon button, जिससे मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स हमारे गिव अवे का आज का कोड रहेगा MEGA HAUL। तो मिलते हैं फ्रेंड्स हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends, bye bye.